हेलो स्टूडेंट्स एंड एजुकेटर, आज का हमारा topic creating documents. Creating documents के अलावा इसके अंदर ओपनिंग, क्लोजिंग, saving documents को भी हम देखेंगे। इसके लिए हम सबसे पहले मेथड देखते हैं कि कौन-कौन से मेथड है जिससे हम डॉक्यूमेंट क्रिएट कर सकते हैं। ट्रेडिशनल मेथड जो है हमारे पास क्या है कि हम जो हमेशा फाइल में जाते हैं और फाइल में जाके यहाँ पे न्यू कर लेते हैं। फाइल में ब्लैंक डॉक्यूमेंट, ये फर्स्ट मेथड है डॉक्यूमेंट को क्रिएट करने का फ्रॉम द स्क्रैच से। सेकेंड मेथड आपके पास क्या है कि आप फाइल में जाएं, फाइल में जाने के बाद आप न्यू पे क्लिक करें। दिस टाइम आप न्यू, अ, ब्लैंक डॉक्यूमेंट में क्रिएट ना करें, बल्कि आप नीचे स्क्रॉल करें और आपके पास यहाँ पे टेम्पलेट्स आ रहे हैं, बिल्ट इन टेम्पलेट्स। आप क्लिक करें यहाँ से। फॉर एग्जांपल आपने कहा कि मैं ये ले लेता हूँ सर्टिफिकेट एंड क्रिएट कर लेते हैं। टेम्पलेट्स क्या होते हैं? प्रीमेड डिज़ाइन है जो कि रेडीमेड होते हैं, आप इनको एडिट कर सकते हैं, एडिट करना चाहें आप एडिट कर सकते हैं। टेम्पलेट एडिटिंग का काम हम बाद में करेंगे। आप देखिएगा ये सब कुछ बना हुआ है, इसको मैं री एडिट करना चाहूँ तो मैं कुछ भी कर सकता हूँ, ठीक है। कलर वलर चेंज करना चाहूँ, एनीथिंग आई कैन डू। तो ये है फ्रॉम टेम्पलेट्स बिल्टन। थर्ड है कि हम, अ, सर्च करते हैं, ठीक है। टेम्पलेट को हम, अ, लाइब्रेरी बाय सर्च करते हैं। अगर आप देखें तो ये सर्च बार आ रही है हमारे पास, जो कि जिसके लिए आपके पास नेट कनेक्ट होना चाहिए, ठीक है, खुद, क्योंकि अगर आप देखें इस बार को, ये लिखा हुआ है कि सर्च फॉर ऑनलाइन टेम्पलेट, तो ऑनलाइन टेम्पलेट पे आप सर्च भी कर सकते हैं। और मैं आपको, अ, टिप दे रहा हूँ सबसे इम्पोर्टेंट कि मैंने लेआउटिंग को अपना अच्छा करने के लिए यहाँ पे कैटेगरीज को इस्तेमाल करा। और बल्कि अगर आप वर्ड को बहुत बड़े लेवल पे सीखना चाहते हैं तो मैं आपसे कहता हूँ कि आप इसको एक्सप्लोर करें। ये सारी कैटेगरीज हैं। बिजनेस, अगर आप क्लिक करें किसी एक भी कैटेगरी के ऊपर तो यहाँ पे देखिएगा ये सारे सैम्पल्स आना स्टार्ट हो गए के बिजनेस प्लान्स वगैरह, वो जो मैं आपको सब टेम्पलेट्स दिखा रहा था वो यहाँ, यहाँ से आ रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ template dot Microsoft dot com से भी आपको मिल सकते हैं। ये वही चीज़ है जो माइक्रोसॉफ्ट के जितने भी सॉफ्टवेयर हैं, वर्ड, एक्सेल, पावर पॉइंट्स में टेम्पलेट्स आते हैं, वो ये, अ, आते होते हैं और आपको Microsoft dot, template dot com से मिल सकते हैं। सो, ये बहुत ज़बरदस्त किस्म के टेम्पलेट्स हैं। अगर आप यहाँ पे जाएं आगे, मूविंग बैक क्लिक करें और आप दोबारा यहाँ पे चले आएँ सर्च के ऊपर, ठीक है। आप ख़ास चले आएँ, फॉर एग्जांपल आपने कहा कि रिज्यूम्स, आप रिज्यूम्स पे गए तो ये आपके पास सारे रिज्यूम्स के आ गए। डिजिटल रिज्यूम्स आजकल बड़े ज़बरदस्त बनने होते हैं, ये आपके पास आ रहे हैं, इनको सर्च कीजिए। इनमें मैं आपसे कहता हूँ अगर आप मार्केटिंग साइट पर हैं, बिजनेस साइट के ऊपर हैं, तो आपको बहुत ज़बरदस्त चीज़ें भी मिल जाएंगी। आप मार्केटिंग के देखें, ये मार्केटिंग के मुख्तलिफ चीज़ें मिल रही हैं आपके पास, बहुत ज़बरदस्त। आपके पास रेज्यूम्स है, आपके पास टेक्निकल बिजनेस मार्केटिंग बजट्स का है, ये बहुत सारे बिजनेस फ्लायर है। आप अलग से फ्लायर्स को सर्च भी कर सकते हैं।
सी, तो बहुत ज़बरदस्त किस्म के फ्लायर्स आपके पास यहाँ पे मिल जाएंगे। आप इनको क्लिक करें और आप इनको बना भी सकते हैं, ठीक है। ये आपके पास क्रिएट करते हैं इस वन, क्लियर है। तो ये हमारे पास थर्ड मेथड ये था कि पहला हमने new document, built in template second था, और थर्ड हमने सर्च करके बनाया। चौथा ये कि हम अपने template अगर हमने कोई सेव करा है उससे भी बना सकते हैं। अगर मैं अपने template की बात करूं तो अगर आपने कोई अपना template सेव करा होगा तो अभी हम देखेंगे भी अपना template कैसे सेव करते हैं। अगर मैं फाइल पे यहाँ पे न्यू पे जाऊँ तो ये ब्लैंक था पहला मेथड, सेकंड ये बिल्टन था, थर्ड हमने सर्च कर लिया। चौथे के नहीं है, जो चौथा मेथड है आपके अपने पर्सनल template से, वो यहाँ पे क्लिक करें आप। जैसे ही आप पर्सनल पे क्लिक करेंगे, अगर आपने कोई template बनाया हुआ होगा तो वो यहाँ पे आ रहा होगा, आपके पास अमूमन स्क्रीन पे नहीं आ रहा होगा, तो आप अपना template भी जो है ना वो बना सकते हैं। याद रखिएगा एक्सटेंशन पता होना बहुत ज़रूरी है। मैं आपको एक चीज़ यहाँ पे दिखा भी देता हूँ। फॉर एग्जांपल यू में जाता हूँ मैं और यहाँ पे सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ हमारे पास आपको ये पता होना चाहिए कि जो वर्ड का फाइल एक्सटेंशन होता है, अगर आप पहले से काम करते आ रहे हैं तो दो हज़ार सिक्स तक, दो हज़ार मतलब सात से आने से पहले तक जो फाइल एक्सटेंशन था जो कि नाम के साथ लग जाता आपके पास की पहचान है, वो डॉट डी ओ सी था। 2007 से लेके अब तक टिल नाउ तक 2019 तक जो एक्सटेंशन इस्तेमाल होता है dot D O C X है, ठीक है। और इसके अलावा जो अभी आप templates देख रहे थे, template सेव हुए हुए थे, तो वो template का जो एक्सटेंशन होता है dot D O T X होता है, ठीक है। इसकी एग्जांपल भी मैं देता हूँ आपके पास कि मैं अपने एक्सप्लोरर के अंदर हूँ और मैं किसी भी ड्राइव के ऊपर, फॉर एग्जांपल मैं डेस्कटॉप के ऊपर हूँ और मैं यहाँ पे कहता हूँ डॉट डी ओ सी एक्स, मैं एंटर कर देता हूँ। देखें इसने यहाँ पे तमाम फाइलें जो कि वर्ड पे बनी हुई थी सर्च कर ली। डेस्कटॉप पे, कंप्यूटर में सर्च करना चाहते हैं, दिस पीसी पे क्लिक करके किसी ड्राइव में, किसी फोल्डर में, आपको अक्सर होता होगा पहले फाइल मैनेजमेंट बहुत ज़रूरी है। मैं अक्सर बच्चों को बोलता हूँ कि अक्सर फोल्डर में प्रॉपर सेव करा करें। तो आपके पास अगर फ़ाइल आपने कहीं सेव कर ली, कहीं और काफ़ी टाइम हो गया, आपको नहीं पता कहाँ है, तो आप यहाँ पे जाके किसी भी फोल्डर पे क्लिक करके या ड्राइव पे वहाँ पे एक्सटेंशन लिख लीजिए। तो dot D O C X जो है वो वर्ड का फाइल एक्सटेंशन है। इसका मतलब ये हुआ कि जब आप वर्ड की फ़ाइल सेव करते हैं, अगर मैं इसके ऊपर राइट क्लिक करूँ और प्रॉपर्टीज़ पे जाऊँ फ़ाइल की, तो यहाँ पे देखिएगा लिखा हुआ आ रहा है dot D O C X. हर फाइल का एक एक्सटेंशन होता है, ठीक है। जैसे एम पी थ्री है, जेपेग फाइल है तो एम पी थ्री म्यूज़िक है, जेपेग इमेज फाइल है, तो एक्सटेंशन पता होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है।
उसके बाद हम दोबारा चीज़ों पे आ जाते हैं। अब ये मेरे पास फ़ाइल टाइप्स आपके एक्सटेंशंस पता होना ज़रूरी है। उसके बाद आपके पास इंपॉर्टेंट चीज़ है कि आप कोई भी काम कर रहे हैं, आप कोई भी एडिटिंग कर रहे हैं, आपने सेव करना है इसको, तो आप फाइल में जाते हैं। नॉर्मली जो तरीका होता है आपके पास ये होता है कि आप सेव पे क्लिक कर सकते हैं यहाँ पे, ठीक है, सेव पे। अब सेव पे मैं करवा रहा हूँ तो पहला मेथड इसका ये कि आप कंप्यूटर पे सेव कर लें, ठीक है। मैं ब्राउज़ पे जाता हूँ और ब्राउज़ पे जाने के बाद मैं डेस्कटॉप पे जाता हूँ, एक्सपोर्ट पे जाता हूँ और यहाँ पे लिखा हुआ है फ़ाइल का नाम, मैं कुछ भी लिख सकता हूँ इसके अंदर और सेव कर देता हूँ 2019, ठीक है। तो ये मेरे पास जो इस वक्त फ़ाइल सेव हो रही है, ये अगर मैं यहाँ पे जाऊँ इसके अंदर पोर्ट में, तो ये मेरी नॉर्मल फाइल है वर्ड की, ठीक है, dot D O C X extension की। अब और मेथड देख लेते हैं। ये था हमारे पास सेव का ऑप्शन कि आपने फाइल में सेव करा। अगर आप यहाँ पे मौजूद हैं और इस वक्त अगर आप यहाँ पे चलें तो यहाँ पे क्यू ई टी पे भी आ रहा है। आपको याद है कि हमने क्यू टी को, क्यू ई टी को कस्टमाइज़ करा था पिछली क्लास के अंदर, तो क्यू ई टी के ऊपर भी शॉर्टकट दिया हुआ है, आप यहाँ से भी क्लिक कर सकते हैं, आप शॉर्टकट प्रेस कर सकते हैं, कंट्रोल एस भी कर सकते हैं और आप काम करते रहे तो साथ साथ कंट्रोल एस भी सेव करते रहा करें, ठीक है। और लास्ट टाइम मैंने आपसे बोला भी था, बताया था कि सेटिंग्स के अंदर फाइल में ऑप्शंस में जाके आप यहाँ पे सेव के अंदर वन मिनट कर लीजिएगा ताकि ऑटो रिकवरी भी होते रहे। तो सेविंग के हिसाब से ये पहली चीज़ जो आपको नोट करनी है, नॉर्मल सेव तो कर रहे हैं लेकिन शॉर्टकट्स के मुतालिक, ऑप्शंस के मुतालिक पता होना चाहिए। दोबारा हम जाते हैं यहाँ पे फाइल में ही, तो नॉर्मल सेव हमारे कंप्यूटर के ऊपर था, तो अगर मैं यहाँ पे इसको सेव एस पे जाऊँ तो मैं इस फाइल के डुप्लीकेट भी बना सकता हूँ किसी और नाम से, और अगर मैं चाहूँ तो मैं इसको क्लाउड पे सेव कर सकता हूँ, ठीक है। जब भी आप क्लाउड का वर्ड सुने तो इसका मतलब हम बात हो रही है इंटरनेट, ओवर इंटरनेट। जब क्लाउड पे आप कोई भी चीज़ सेव करते हैं, क्लाउड स्टोरेज जैसे माइक्रोसॉफ्ट की वन ड्राइव है, गूगल की गूगल ड्राइव होती है, तो माइक्रोसॉफ्ट की वन ड्राइव के ऊपर आप डाटा जब आप सेव करते हैं क्लाउड के ऊपर तो you can access from anywhere, आप किसी भी जगह पे किसी भी डिवाइस पे जो है ना ये फाइल को एक्सेस कर सकते हैं। वन ड्राइव आप अपने मोबाइल के अंदर भी डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। ये इसकी नहीं क्या है कि आपके पास कॉन्फ़िगर होनी चाहिए वन ड्राइव, अगर आप वन ड्राइव में सेव करना चाहते हैं तो। मैं पहले आपको वन ड्राइव दिखा देता हूँ। ये आप अपने नॉर्मल हॉटमेल या आउटलुक के अकाउंट से भी एक्सेस कर सकते हैं। इसके लिए मैं आपके पास ये एक वन ड्राइव मैंने खोला हुआ है, वन ड्राइव ये मैंने अपने नॉर्मल जो अकाउंट होता है हॉटमेल का अकाउंट, उस, उसके अंदर से जाके क्लिक करके मैंने वन ड्राइव क्लिक करा। जो नॉर्मल वन ड्राइव जो होती है, अगर आप यहाँ पे देखें तो उसके अंदर बता रहे हैं कि फाइव जी बी है हमारे पास, ठीक है। अब जैसे मैंने आप लोग के साथ डॉक्यूमेंट शेयर करा हुआ है, तो मैंने मुख्तलिफ डॉक्यूमेंट जितने भी बच्चे होते हैं मेरे पास, मैं यहाँ पे आके शेयर कर लेता हूँ। जैसे ट्रेनिंग है वर्ड की आप कर रहे हैं तो वर्ड की फ़ाइल के फोल्डर को मैंने यहाँ पे शेयर करा हुआ है। तो ये बहुत ज़बरदस्त है। आप अपनी फ़ाइल videos को शेयर करना चाहें तो आप अपनी हैवी ड्राइव्स, या मैं अक्सर बच्चों को देखता हूँ या देखता हूँ कि सर वो हमारा जो है ना हार्ड डिस्क ख़राब हो गई, लैपटॉप ख़राब हो गया, तो आप याद रखिएगा हार्ड डिस्क ख़राब हो जाए, लैपटॉप ख़राब हो जाए, लेकिन जब क्लाउड पे आप डाटा सेव रखते हैं तो ऑब्वियसली आपका कंप्यूटर ख़राब हो जाए, कुछ भी हो जाए, तो अकाउंट है, अकाउंट रिकवर भी हो जाते हैं, सब कुछ हो जाता है। तो इसलिए it is good idea to share your document on cloud. जो भी सेंसिटिव documents हैं या भी और भी सारी चीज़ें, अगर आपको ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है तो माइक्रोसॉफ्ट आपको ज़्यादा स्पेस भी कहते हैं कि आप परचेज़ कर लें, गो फॉर प्रीमियम, वन टेराबाइट की स्पेस आप जो है ना ले सकते हैं, thousand G B, which is too much, ठीक है। तो ये चीज़ें हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है। बच्चे बस सेव कर लेते हैं फ़ाइल में जाके, लेकिन टीचर्स अक्सर बताते ही नहीं है कि भाई क्लाउड पे सेव करना चाहिए और ये अमूमन आदत बना ले। जैसे मैं एग्जांपल देता हूँ, हम क्लाउड पे कैसे सेव कर सकते हैं कि मैं वर्ड के अंदर मौजूद हूँ और मुझे फॉर एग्जांपल ये डॉक्यूमेंट है, ठीक है। अब ये template खुला हुआ है, मुझे इसको सेव करना है, तो मैं जैसे सेव एस पे चला गया या सेव पे जाता हूँ, फर्स्ट टाइम सेव पे क्लिक कर रहे होते हैं या सेव एस पे क्लिक कर लें आप। यहाँ पे आप चलाएँ वन ड्राइव के ऊपर, ठीक है। ये वन ड्राइव के नीचे मेरा आईडी लिखा हुआ आ रहा है। अच्छा, अगर आपने अपने इस माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस को अपने अकाउंट के साथ लॉगिन नहीं कराया हुआ तो आप लॉगिन कर लीजिएगा। वो कैसे करेंगे, आप अकाउंट में चलें, यहाँ पे अकाउंट में जाएं, अकाउंट में जाने के बाद आप यहाँ पे साइन इन कर सकते हैं, ठीक है। मैं साइन आउट कर भी सकता हूँ अभी यहाँ पे, अगर साइन इन करना चाहूँ तो मैं साइन इन भी कर सकता हूँ, ठीक है। इसी तरह मैं मल्टीपल साइन इन भी कर सकता हूँ और मैं स्विचिंग अकाउंट भी कर सकता हूँ। तो ये मेरा अकाउंट आ रहा है के Alshafiq at outlook dot com. ये क्योंकि ये मैंने आपको जो अभी दिखाया था ये रहा अकाउंट, ठीक है। तो इस अकाउंट पे आपको ऑलरेडी जो ईमेल आप देख रहे होते हैं, साथ साथ में आपको वन ड्राइव मिल रही होती है जिसके अंदर आपके पास जो है पाँच जी बी की स्पेस है। तो मैं ये कह रहा हूँ कि भाई ये डाटा जो है ना वो यहाँ चला, ये फाइल यहाँ चली है। तो आप ये देखिएगा, मैं वर्ड पे मौजूद हूँ और मैं कोई भी डॉक्यूमेंट पे आ जाता हूँ और यहाँ पे फाइल में जाता हूँ, और अगर अकाउंट आपके पास लॉगिन नहीं हुआ तो लॉगिन कर लीजिएगा ताकि आपके पास फाइल आपके ड्राइव में जाए, वन ड्राइव के अंदर, ठीक है। और उसके बाद आपको करना क्या, सेव एस में जाएंगे, वन ड्राइव पे क्लिक कर देंगे, ठीक है। वन ड्राइव के बाद आप वन ड्राइव पर्सनल पे क्लिक कर लें, ठीक है। ये आपको बता रहा है जगह, ठीक है। जैसे मैं यहाँ पे जाता हूँ वर्ड इंटरमीडिएट के अंदर, और ये जो मैंने आपके साथ फोल्डर शेयर करा हुआ है, और मैं यहाँ से कहता हूँ कि एल एस।
तो अब ये, अ, सर्वर से कनेक्ट कर रहा है हमारे पास, और इसने अब क्या किया कि इसको वहाँ पे क्लाउड पे सेव कर लिया। अगर आप यहाँ से देखें अपडेटिंग हुई थी, और ये मेरे पास जब भी मैं इसको ओपन करूँगा तो ये कहाँ से ओपन होगा, ये आपके क्लाउड से ओपन होगा। इसका मतलब क्या होगा कि अगर ये मैं यहाँ पर हूँ और मैं इस जगह पे मौजूद हूँ तो इसके अंदर होगा। अभी देखिए कि template जो था ऑनलाइन हो गया। इसको मैं किसी के साथ भी शेयर करना चाहूँ, कुछ भी हम, अ, कर सकते हैं। तो हम अगले टॉपिक में शेयर में देखेंगे ये सारी चीज़ें क्या हैं। अच्छा, अब जो है ना, अब हम आगे आ जाते हैं कि ये तो था सेव का। सेव क्लाउड पे बहुत इंपॉर्टेंट है आजकल के दौर के अंदर। नॉर्मल सेव से ज़्यादा आपको क्लाउड पे सेव करना आना चाहिए, ठीक है। और अपने मोबाइल फ़ोन के अंदर भी बड़ा इंपॉर्टेंट है, आप डाउनलोड कर लीजिए वन ड्राइव ऐप्स को, और कोई भी फाइल को आपको डाउनलोड, अ, करने के बाद इंस्टॉल करना है, कहीं से कहीं शेयर करना है, अपनी बैकअप को आपको ड्राइव के ऊपर डालना है, तो बहुत आसानी से आप यहाँ पे लेकर आ सकते हैं। क्लियर है? तो ये हो गया हमारे पास सेव के ऑप्शंस, ठीक है। और सेव के मुख्तलिफ ऑप्शंस और भी हैं, लेकिन हम वो एक्सपोर्टिंग के अंदर जो है ना वो उसको कवर्ड करेंगे। अच्छा, उसके बाद जो है आपके पास, अ, अगर आप जाएँ तो क्लोज फाइल, तो मैं यहाँ पे जाता हूँ, क्लोज़ कर देता हूँ। फाइल क्लोज बहुत, अ, कॉमन है हमारे पास। और कंट्रोल डब्ल्यू शॉर्टकट की होती है इसकी कि आप कंट्रोल डब्ल्यू में जाएं और यहाँ से क्लोज़ कर दें। डोंट सेव करता हूँ मैं इसको, ठीक है। तो ये क्लोज फाइल थी हमारे पास। इसी तरीके से मैं इसको भी कंट्रोल डब्ल्यू क्लोज फाइल कर लेता हूँ, ठीक है। अब ये बिल्कुल कुछ भी नहीं है, इसको भी हम बंद कर देते हैं, क्लोज फाइल, ठीक है, ब्लैंक हो गया, अब कुछ भी नहीं। अब ये हुआ कि हमने फाइल को न्यू Documents बना लिए, हमने सेव कर लिया मुख्तलिफ तरीक़ों से, हमने क्लोज़ कर लिया। लास्ट चीज़ हमारे पास ओपनिंग की, तो फाइल में हम ओपनिंग में जाते हैं और ओपन करने के लिए आपके पास आप या तो वन ड्राइव से ओपन कर लें जो कि भी हमने फ़ाइल सेव करी है, ठीक है, या आप ब्राउज़ करके, आपको पता है ब्राउज़ के मतलब लोकेट के होते हैं, अक्सर बच्चों को नहीं पता है ब्राउज़ का मतलब लोकेट करने के। ये अभी लोकेट करवा रहे हैं वन ड्राइव से, यहाँ पे गौर से देखिएगा, ये बता रहा है कि ये वन ड्राइव पे जा रहा है, ठीक है। तो ये वन ड्राइव के अंदर के फोल्डर्स दिखा रहा है मुझे मेरे क्लाउड के। अगर मुझे अपने कंप्यूटर से, अ, ब्राउज़ करके लोकेट करवाना है तो जहाँ भी वो फाइल पड़ी हुई है मैं जाऊँगा वहाँ पे क्लिक करके इसको ओपन कर लूँगा, ठीक है।
इसके अलावा मैं फ़ाइल में ओपन कर लूँ तो मेरे पास जो लास्ट हिस्ट्रीज होती हैं, जो लास्ट पंद्रह Documents पे मैंने काम करा होता है, वो यहाँ पे दिखाई दे रही होती हैं। तो मैं यहाँ से भी खोल लेता हूँ, ठीक है। तो यहाँ से क्लिक करके मैं किसी फ़ाइल को ओपन करना चाहूँ मैं कर सकता हूँ। एक टिप मैं आपको यहाँ पे, अच्छा इसमें एक और चीज़ भी है कि अगर आप चाहें तो यहाँ से फोल्डर में भी जा सकते हैं कि किसी फोल्डर से चाहिए आपको या डॉक्यूमेंट में चाहिए, तो ये आपके लिए बड़ा इंपॉर्टेंट है। इसमें एक टिप आपको देता हूँ, वो टिप ये आपके पास कि अगर आप कोई डॉक्यूमेंट पे फ्रिक्वेंटली काम कर रहे हैं, रोज़ाना काम कर रहे हैं और आप उसको हर दो तीन के बाद यूज़ इस्तेमाल करते हैं और आपका काम वर्ड पे बहुत ज़्यादा फाइल्स को बहुत ज़्यादा ओपन कर रहे होते हैं, तो ये लिस्ट में अगर आपने ये फ़ाइल खोली है, आप और जितनी फाइलें खोलेंगे ये नीचे आता रहेगा। तो अगर आप ये चाहते हैं कि कांस्टेंट हो जाए तो यहाँ पे पिन का ऑप्शन आ रहा है। जैसे जैसे मुझे इस पर काम है, अब मुझे रोज़ाना इस पर आके काम करना है, मैं नहीं चाहता कि लिस्ट में आके मैं इसको ढूंढूँ, तो आप क्या करें यहाँ पे जाके इसको पिन कर दें। अब कोई भी फाइल खुलेगी, अब देखिएगा ये पिन हो गई है। अब कोई भी फाइल खुलेगी वो लिस्ट में यहाँ पे आते रहेगी, नीचे आते रहेगी और ये अपनी जगह पे कांस्टेंट रहेगी। अनपिन करना है तो आप इस पर क्लिक कर दीजिए। क्लियर है? सो ये था हमारे पास टॉपिक जो है फाइल एक्सप्लोरिंग के, फाइल क्रिएशन डॉक्यूमेंट के हवाले से, सेविंग क्लोजिंग के हवाले से। अच्छा, एक चीज़ मैं आपको और बता दूँ, चले मूविंग फॉरवर्ड Learning Journal को, क्योंकि पिछली मरतबा अब हम सेकंड चैप्टर में आ गए Creating Documents के हवाले से। अगर आप Learning Journal को फॉलो कर रहे हैं तो एक चीज़ को ज़रूर कंप्लीट कीजिएगा। मैंने बच्चों को कहा भी था कि Learning Journal को आप अपडेट करते रहेंगे हमारे वक्त। जैसे कि आप ये देखिएगा, इसके अंदर हमने जो जो videos हमने अभी तक बना ली हैं, ठीक है, वो हम साथ साथ में अपलोड करें विद टेक्स्ट के साथ कि इस, इस वीडियो में क्या पढ़ाया गया है। जैसे ये चैप्टर नंबर वन था getting started with Microsoft Word, ठीक है, उसके बाद इसका इसकी हेडिंग्स आ गई, उसमें पढ़ा क्या रहे हैं, इसकी वीडियो आ गई, फिर सेकंड टॉपिक, फिर थर्ड टॉपिक, थर्ड टॉपिक की वीडियो। और सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ ये है कि असाइनमेंट्स, असाइनमेंट के बारे से लिखा हुआ है कि असाइन ये असाइनमेंट उन लोगों के लिए है जो जो सर्टिफिकेट हासिल करना चाहते हैं। लिखा हुआ भी है कि हाउएवर एनी कैन अटैम्प्ट, कोई भी इसको अटैम्प्ट कर सकता है, लेकिन एटी परसेंट मार्क्स चाहिए, चाहे वो बंदा जिसने रजिस्टर्ड कराया हो और जिसने ना भी कराया हो। अगर जिसने रजिस्टर्ड कराया हुआ है तो उसको ईमेल एड्रेस अपना सही देना है, वैसे तो सबको सही देना है ताकि हम आपसे कांटेक्ट कर सकें और आपको नई प्रमोशंस के बारे में बता सकें। लेकिन जो बच्चे रजिस्टर्ड हैं और जो बच्चे रजिस्टर्ड हैं और जो बच्चे रजिस्टर्ड होकर क्वालिफाई करना चाह रहे हैं सर्टिफिकेशन के लिए कि आप हमसे सर्टिफिकेट लेना चाह रहे हैं, तो आपके लिए मैंने शुरू में बता दिया कि आप असाइनमेंट सारे कंप्लीट करके सबमिट कराएंगे। मैं ये असाइनमेंट खोलता हूँ, ठीक है, आप न्यू टैब पे क्लिक कर लीजिएगा।
ठीक है। तो ये यहाँ पर रिज़ल्ट हमने इसको ब्लॉक करा हुआ है, आपको नहीं दिखाई देगा रिज़ल्ट, हम देखेंगे अपने पास। और फिर हम अगर आपके 80 से नंबर कम होंगे और, और आप रजिस्टर्ड होंगे और अगर आपकी ख्वाहिश है कि आप ये चाहते हैं कि दोबारा से दे दें तो वो आप हमें रिक्वेस्ट सेंड कर सकते हैं रिज़ल्ट जब हम आपको ईमेल कर देंगे, ठीक है। तो ज़रूर इस पैटर्न को फॉलो करें। अभी तो बहुत हल्के हल्के से लेक्चर हैं, बहुत स्लाइटली से लेक्चर हैं, ठीक है, लेकिन आगे जाके बहुत ज़्यादा हैवी लेक्चर्स हो जाएंगे और बहुत काम बढ़ जाएगा। तो जो लोग सर्टिफिकेशन कर रहे हैं तो प्लीज़ इस लर्निंग जर्नल को सही तरीके से फॉलो करें। और अब क्योंकि हम चैप्टर टू पे आ गए, क्रिएटिंग एंड शेयरिंग डॉक्यूमेंट, तो हमने आज इसका पहला टॉपिक पढ़ा है creating document in words, ठीक है। Thank you.